एक लाख चालीस हज़ार रुपए का डिस्काउंट मिला है। मतलब फोर बाई टू मैनुअल जो गाड़ी है, वो मैनुअल गाड़ी आपको चालीस लाख रुपए की पड़ जाती है ऑन रोड। इसके अंदर आपको jbl का साउंड देखने को मिलता है और jbl की ब्रांडिंग भी आपकी यहाँ पे हो रखी है। नंबर की जो रसीद थी, पाँच हज़ार रुपए की रसीद थी, ट्रिपल नाइन ज़ीरो जो नंबर है उसकी रसीद थी पाँच हज़ार रुपए की। आ जाओ भाई जरा उतरते हैं। तो भाई स्वागत है यार आपका एक और वीडियो के अंदर। बात करते हैं भाई आज पूरी अपनी fortuner के बारे में। ये गाड़ी आप चेक कर सकते हो कि भाई अभी खरीदी है एंड क्यों खरीदी, क्या खरीदी, पूरी बात करूँगा। काफ़ी डिले हो गया यार, मतलब बहुत दिन हो गए खरीदे हुए तो, मगर मेरे को टाइम नहीं मिल पा रहा थोड़ा, तो इस चक्कर में थोड़ा सा डिले है मेरी तरफ से, मैं जानता हूँ, उसके लिए माफ़ी। स्टार्ट करते हैं भाई आज का ये वीडियो, पूरी बात करते हैं गाड़ी की। ये चीज़ आप चेक कर रहे हो भाई, ये है अपनी गाड़ी, अपनी fortuner है भाई ये। ये सिग्मा फोर, यानी कि भाई फोर बाई फोर को मतलब हम सिग्मा फोर बोलते हैं fortuner के अंदर। फोर बाई फोर ऑटोमेटिक है ये गाड़ी, आप चेक कर रहे हो, ठीक है। कलर का नाम है भाई सुपर वाइट कलर, दो कलर में आती है, एक होता है पर्ल वाइट, एक होता है आपका सुपर वाइट। सुपर वाइट में स्पार्कल नहीं होता है। और ये गाड़ी करीब करीब भाई आपकी 42 कुछ की एक शोरूम पड़ती है, ऑन रोड करीब आपकी जाती है भाई मोटी मोटी पचास लाख रुपए। एक्सेसरीज वगैरह जोड़ लोगे तो इक्यावन भी छू देती है, ठीक है। इसकी हम पूरी बात करते हैं, क्या चीज़ है, कैसे है, लोग चेक कर लो कैसी लगती है भाई। वाइट कलर मैंने बताऊँ इसलिए भी लिया यार, मतलब सही सा लगता है, बढ़िया लगती है देखने के अंदर। और भाई मेंटेनेंस थोड़ा ईजी रहता है। काली गाड़ी को भाई बार बार मतलब धो और चमकाओ वगैरह, धूल ज़्यादा पकड़ती है काली, है ना। सफ़ेद में तो भाई थोड़ी गंदी भी होगी तो भी आप देखो पास से देखते हो ना, तो अभी देख लो थोड़े से स्पॉट्स वगैरह आपको दिख रहे होंगे क्योंकि पानी पड़ गया था सुबह, मगर आप दूर से देखते हो तो ऐसा लगता है बिल्कुल नई नवेली खड़ी हुई है। तो ये वाइट में एक चीज़ का फ़र्क है। इस गाड़ी का अट्ठाईस सौ सीसी का इंजन देखने को मिलता है, दो सौ चार बी एच पी की पावर देती है ये गाड़ी आपको। एंड इस गाड़ी का भी टॉर्क है करीब पाँच सौ एन एम, पाँच सौ न्यूटन मीटर। भाई बढ़िया गाड़ी है, मतलब भारी बहुत है, बाईस सौ यानी तेईस सौ किलो का तो इस गाड़ी का वजन ही वजन मिलता है। और ये चीज़ देख रहे हो इस एंगल पे, इस प्रोफाइल पे लगती है ना बढ़िया, बिल्कुल करंट चौबीस का मॉडल है, जुलाई की कुछ है, जून की मैन्युफैक्चरिंग है इसकी। यहाँ पे आपको मैं दिखा दूँ तो ये देख लो भाई, आपका छब्बीस छः चौबीस की बनी हुई है, है ना, जून में बनी थी ये। डिलीवरी वगैरह हमने इसकी अभी ले ली थी चार अगस्त के आसपास पे। तो बात करते हैं पूरी। toyota से मैंने कोई ज़्यादा एक्सेसरीज वगैरह नहीं डलवाई, मैंने एक इकलौती एक्सेसरीज है fortuner लिखवाया भाई साहब, ये चार चार हज़ार रुपये का है ये। तो मैंने बोला भाई ये फ्री में डाल दो, मतलब मैं नोएडा से गाड़ी उठाई है क्योंकि नोएडा में भाई मुझे डिस्काउंट बहुत प्यारा पड़ गया। गाड़ी पे करीब करीब मुझे एक लाख चालीस हज़ार रुपये का डिस्काउंट मिला है नोएडा से जब मैंने खरीदी। आगरा पे डिस्काउंट अच्छा नहीं दे रहे थे, लोन ऑफर कह लो, बहुत सारी चीज़ें इंश्योरेंस वगैरह में कम कर करूँ के, तो ये गाड़ी में मुझे मोटा मोटा एक चालीस का डिस्काउंट मिल गया। फिर उसके बाद मैंने इसके अंदर ये आपका लोगो भी वहीं से लगवा लिया है ना, toyota से। और इसके अंदर मैंने प्रोजेक्टर होता है, यहाँ पे आप डोर खोलते हो ये वाला, तो यहाँ पे ना ये लैंप लगे होते हैं पीले वाले, ये लैंप मैंने निकलवा दी, यहाँ डोर में लगे होते हैं ये। और यहाँ पे ये fortuner दिखा रहा है ना हाथ पे, ये रात के टाइम में बहुत सुंदर लगता है, चारों दरवाजों में लगती है ये चीज़। तो भाई ये चीज़ मैंने सिर्फ इसमें ऐड ऑन कराया था एक toyota की तरफ से। बाकी सब चीज़ जो भी आप एक्सेसरीज देख रहे हो उसके अंदर, जैसे कि आपका ये सब जो चीज़ लगी हुई है डोर वगैरह पे, ये सब मैंने आफ्टर मार्केट लगवाई है, मगर क्वालिटी बहुत अच्छी है। और गाड़ी के अंदर जो एक्सेसरीज वगैरह हैं वो मैं बाद में एक अलग से वीडियो कवर कर लूँगा, लाइक कौन सी कंपनी के मैटिंग वगैरह क्या चीज़ किसकी डली है, ठीक है ना। तो ये चीज़ आप देख लो।
ये मतलब ब्लाइंड वगैरह लगे हैं, वाइजर वगैरह लगे हुए हैं गाड़ी के अंदर। ओवरऑल एक अच्छा सा फील, एक अच्छा सा फिनिश गाड़ी बढ़िया देती है। एंड भाई प्रेजेंस बहुत अच्छी है, जब बैठते हैं तो चलाने में मज़ा भी आता है। तो पूरी बात करता हूँ फ्रंट से ही भाई क्या चीज़ है। लेजेंडर थोड़ी स्पोर्टी लगती है, bi beam LED projector headlamp देखने को मिलता है। एंड यहाँ पे आपको उसके यहाँ ब्रांडिंग भी देखने को मिल जाती है। मैंने कहीं देखा था जिसपे, हाँ यहाँ पे bi beam LED, bi beam LED आप यहाँ चेक कर सकते हो। डीआरएल पूरा ये है जो दिन में जलता है आपका। एलईडी फॉग लैम्प, फ्रंट में भी पार्किंग सेंसर है, एक सेंसर यहाँ पे देखने को मिलता है आपको और एक सेंसर इधर देखने को मिलता है। दो फ्रंट में पार्किंग सेंसर देखने को मिलते हैं आपको। नंबर प्लेट मेरी आ चुकी है, अभी लगवाई नहीं है मैंने, ठीक है। toyota का लोगो, आपकी पियानो ब्लैक की ग्रिल देखने को मिलती है। बाकी मैंने स्टिकरिंग वगैरह जो fortuner लिखवा दिया इसके अंदर, इस एंगल पे देख लो ऐसी कुछ है। फोर बाई टू के अंदर आपकी मतलब फोर बाई टू मैनुअल जो गाड़ी है वो मैनुअल गाड़ी आपको चालीस लाख रुपए की पड़ जाती है ऑन रोड। उसके सत्रह इंच का पहिया आता है, इसके अंदर अठारह इंच का पहिया आता है। फोर बाई फोर की पहचान ही यही है कि उसके अठारह इंच का पहिया ऐसा वाला मशीन एलॉय देखने को मिलता है, डायमंड कट नहीं है ये। डायमंड कट सत्रह इंच का आपको देखने को मिलता है फोर बाई टू ऑटोमेटिक और फोर बाई टू मैनुअल के अंदर। और जो फोर बाई फोर गाड़ी है, फोर बाई फोर में एक चीज़ और बढ़िया है कि इसके अंदर आपको यहाँ से रिक्वेस्ट सेंसर है तो यहीं से दबाओ, ये देख लो, इसके अंदर आपको jbl का साउंड देखने को मिलता है और jbl की ब्रांडिंग भी आपकी यहाँ पे हो रखी है, चेक कर रहे हो, ठीक है। ग्यारह ग्यारह स्पीकर का साउंड वगैरह देखने को मिलता है, बढ़िया चीज़ है, मतलब जो कि ना काफ़ी लाइक बढ़िया चीज़ मेरे को लगती है इसके अंदर। गर्मी बहुत हो रही है भाई इस समय, तो भाई ये चीज़ मैं आपको दिखा रहा हूँ पूरी। और क्या चीज़ है भाई, मतलब बढ़िया तो है गाड़ी नो डाउट इसके अंदर। बाकी तो भाई आप इस एंगल पे देख लो कैसी है। तो यहाँ से मैं आपको और दिखाऊँ, पीछे आते हो तो सिग्मा फोर की ब्रांडिंग, यानी कि four by four, sigma four यहाँ लिखा रहता है क्योंकि ये फोर बाई फोर है। इसका इलेक्ट्रॉनिक टेल गेट वगैरह भी देखने को मिलता है, यहाँ पे दबाते हो ऐसे करके रिलीज हो जाता है, ऊपर जाएगा, थोड़ा धीरे काम करता है, एक चीज़ है थोड़ा सा स्लो है ये, ठीक है। नंबर प्लेट यहाँ रखी हुई है, गाड़ी का नंबर ये है अपनी का U P S C H C triple nine zero. दो लोग आगे, तीन लोग बीच में, तीन लोग पीछे कह लो, तो वही मोटे मोटे आपके आठ लोग इसमें बैठ सकते हैं। पीछे के लिए भी इसी के वेंट, बीच के लिए भी इसी के वेंट। ऊपर की तरफ ब्लैक इंटीरियर लिया मैंने, एक टैन कलर भी आता है, मैंने टैन नहीं लिया, मैंने ब्लैक लिया, ठीक है। ये वो एक्सेसरी है भाई, चार हज़ार रुपये के हैं ये, इन पे कीमत लिख रही है चार हज़ार तीन सौ बावन रुपये की। इसमें लेटर आए थे वो fortuner वाले, इसके अंदर थे भाई साहब, काफ़ी महंगी एक्सेसरी लगी मुझे यार। एक लेटर मोटा मोटा पाँच सौ रुपये का कह लो। यहाँ से होता है इलेक्ट्रॉनिक टेलगेट बंद, नीचे की तरफ आएगा, ऐसे करके होता है ये बंद, ये देख लो नीचे जा रहा है, ठीक है। बाकी भाई पीछे आपको इसके अंदर सब चीज़ ही मिलती है, एलईडी टेल लैम्प वगैरह है, स्वाइपिंग इंडिकेटर नहीं है मगर हाँ इंडिकेटर जो है एलईडी देखने को मिलता है। बैक करता हूँ लाइट जलती है, चार रिवर्स पार्किंग सेंसर, यहाँ पे कैमरा देखने को मिल जाता है, ये लग रहा है कैमरा, fortuner की ब्रांडिंग, toyota का logo, wiper, defogger, high mount stop lamp, shark fin antenna. यहाँ पे आप देख रहे हो ये आपके हो गए रूफ रेल। और मतलब सही है यार, बाहर से तो मतलब यही है, बेसिक बेसिक सी तो है। इसके अंदर पडल लैम्प भी है, पीले रंग की लाइट निकलती है इसमें से, ये जो आप देख रहे हो ना येलो लाइट देता है ये, यहाँ से आप देख सकते हो, ठीक है, पडल लैम्प बोलते हैं इसको। बाकी फुट स्टेप पहले से ही लग के आता है। तो ये चीज़ मैंने आपको दिखा दी पूरी। और क्या चीज़ है यही है बाहर से तो 2800 सीसी का इंजन है 204 बीएचपी की पावर 500 एनएम का टॉर्क। बोनट को नहीं खोलना, भारी बहुत है, गर्मी बहुत ज़्यादा हो रही है। तो ये चीज़ आपको मैंने दिखा दी। गर्मी भाई काफ़ी ज़्यादा हो रही है। और एक बार अंदर बैठ के बात करते हैं। भाई मैंने उत्तम toyota से खरीदी थी। उत्तम toyota ने मुझे डिस्काउंट बहुत अच्छा दिया। सनी toyota मुझे बीस हज़ार रुपये का डिस्काउंट दे रहा था। तो मैंने भाई बोला कि डिस्काउंट थोड़ा सा एक अच्छा मिल रहा है तो बाहर से ही ले लेते हैं। नोएडा से उठाइए गाड़ी। नंबर की जो रसीद थी, पाँच हज़ार रुपये की रसीद थी, ट्रिपल नाइन ज़ीरो जो नंबर है, उसकी रसीद थी पाँच हज़ार रुपये की। गर्मी बहुत ज़्यादा हो रही है। तो वो रसीद मैंने दी थी एंड उसके बाद तो भाई वो नंबर वगैरह चढ़ी गया गाड़ी के साथ, कोई दिक्कत नहीं है। टैक्स वगैरह पे होगा, टैक्स भी बहुत गया है, चार लाख बत्तीस हज़ार रुपये गाड़ी पे टैक्स गया है भाई। डीजल गाड़ियों को बड़ी मरने ऐसी हालत है आज के टाइम में तो। आओ अंदर बैठ के बात करें। तो ना सबसे सही चीज़ क्या है भाई, सब मज़ा आता है इसमें। यहाँ पे रखो पैर, इसको पकड़ो यहाँ पे, ऐसे चढ़ो और ऐसे करके गटाक से बैठ जाओ। ये चीज़ सबसे सही लगती है इसके अंदर। डोर को लगाता हूँ मैं, यहाँ पे पुश बटन यहाँ पर है, ये मैंने दबाया, गाड़ी हो गई स्टार्ट। ये चीज़ देखना आप, पूरे क्या क्या बन के आता है इसके अंदर। ये देखो fortuner वगैरह बन के आती है पूरी ऐसे करके, ये देख रहे हो, मस्त। ये फील तो है मतलब यार, अच्छी लगती है। अभी हम लोगों ने इससे भाई बनारस का भी ट्रिप करा था एक, तो गाड़ी हमारा बनारस का जो ट्रिप था वो सोलह सौ किलोमीटर कुछ का था। माइलेज भी गाड़ी ने बढ़िया दिया था उसके अंदर। माइलेज मैं आपको दिखाऊं 14.8 का था। उसके बाद तो मैंने थोड़ी बहुत चलाई है शहर में, तो साढ़े चौदह कुछ का माइलेज दे देती है हाईवे पे, बढ़िया चलाओ। जाते समय बहुत कम दिया था, साढ़े बारह का। उसके बाद तो भाई नब्बे सौ एक सौ दस तक की स्पीड मेंटेन करी, बढ़िया माइलेज दिया। फोर बाई फोर का लीवर आपको यहाँ पे गाइस देखने को मिलता है। इसके अंदर ये देख सकते हो H two, H four, L four, बाकी डाउन असिस्ट कंट्रोल, आपकी वेंटिलेटेड सीट्स हैं, दोनों की फ्रंट सीट वेंटिलेटेड है। और toyota की जो गाड़ी है भाई, पीछे की किसी सीट में पन्नी लग के ही नहीं आती, सिर्फ ड्राइवर वाली सीट में पन्नी लग के आती है। ये चीज़ मुझे भी नहीं पता थी, बाद में पता चली है। बाकी भाई ये दोनों वेंटिलेटेड है। यहाँ पे आपको यूएसबी पॉइंट देखने को मिलता है, यहाँ पे आपको बारह वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट देखने को मिलता है। यहाँ पे आप देख सकते हो एसी ऑटोमेटिक एसी है, डुअल जोन रियर एसी यहाँ से चालू हो जाता है। ये सब चीज़ें, स्क्रीन थोड़ी सी भाई मुझे इसकी ऐसी लगती है, मतलब मैं एक अलग से वीडियो कवर करूंगा इसका भी, कि इसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो भाई पाँच दस लाख रुपए की गाड़ी भी देती है, गाड़ी में टीपीएमएस नहीं आता है, टायर का प्रेशर नहीं बताती है, इसके अंदर केबल लग के आपका एंड्रॉइड ऑटो एप्पल कार पे चलता। तो कुछ चीज़ें हैं भाई जो मतलब बहुत ज़्यादा दिक्कत देती हैं। सनरूफ के लिए तो मैं क्या रहूँ उसके अंदर, सनरूफ नहीं है, खैर इतनी महंगी गाड़ी है। सनग्लास होल्डर ये रहा, एलईडी लैंप, एलईडी लैंप यहाँ से। बाकी यहाँ पे आपको वैनिटी मिरर मिलता है with the light, yellow light मिलती है। इसको एलईडी दे देते, पता नहीं क्या जा रहा था इनका, ये एलईडी कर दी है बीच की, वो एलईडी नहीं करी है। बाकी ये देख लो, ये पीली है, तो मतलब ओके रिपोर्ट तो है। यहाँ पे ये देख रहे हो, ये कूल्ड है आपका, ये बहुत सही चीज़ लगती है। इसमें बॉटल वॉटल रख दो ना, ठंडी हो जाती है। यहाँ से बंद होता है, यहाँ से खोलना है इसको, इसको यहाँ से खोल लो। फर्स्ट एड किट वगैरह और ये काई की है, यूजर मैनुअल, toyotafortuner ये लिखा हुआ है, खोल के भी नहीं देखी अभी तक तो मैंने ये। बाकी ऑटोमेटिक है, सिक्स स्पीड टॉर्क कन्वर्टर है, eco normal sport, traction control on off, ये आपका डिफरेंशियल लॉक करने के लिए है आपका ये। बाकी एच फोर वगैरह यहाँ से डलता है, लाइक यहाँ से डालता हूँ तो आपका ये एच फोर, ये देख रहे हो लोगो ब्लिंक कर रहा है ये वाला, यहाँ पे हरा सा, ये एच फोर का है, फोर फोर हाई है।
बाकी बंद करते हो तो यहाँ से बंद हो जाता है, आपका डिसएंगेज हो जाती है, ठीक है। गाड़ी के अंदर 11 स्पीकर का सिस्टम वगैरह देखने को मिलता है आपको jbl की तरफ से। ट्विटर पर भी jbl की ब्रांडिंग हो रखी है, चेक कर सकते हो। jbl का ट्विटर, jbl का स्पीकर एंड ऊपर भी ट्विटर वगैरह लगे हुए हैं, छह स्पीकर तो सामने ही हो गए। फिर डिग्गी के अंदर सबवूफर वगैरह भी प्लेस्ड है इसके अंदर, तो बढ़िया सी बातचीत तो है। हाइट एडजस्टेबल सीट बेल्ट, सात एयर बैग्स हैं गाड़ी के, seven air bags including knee air bag also. Steering mounted controls आ जाते हैं पूरे क्लस्टर वगैरह के लिए। पैडल शिफ्टर्स देखने को मिलते हैं, माइनस एरा प्लस एरा। यहाँ पे आपको गाइस टेलीफोनिक और मीडिया कंट्रोल मिल जाते हैं। और हॉर्न सुनवाऊँ एक बार, हॉर्न कुछ ऐसा देखने को मिलता है, लाइक ठीक ठीक सा हॉर्न है, कोई इतना खास हॉर्न भी नहीं है, कोई बेकार भी नहीं है, मतलब मुझे ओके लगा हॉर्न में, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे आपको भाई वाइपर के कंट्रोल देखने को मिलते हैं, ठीक है ना। ऑटोमेटिक वाइपर ही नहीं है गाड़ी में। यहाँ पे देखते हो ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं। बाकी यहाँ पे नीचे आपका पुश बटन स्टार्ट यहाँ देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपके ओ आर वी एम को लॉक करते हो ना गाड़ी को, जब लॉक करते हो तो ओ आर वी एम बंद नहीं होते भाई, हाथ से बंद करने पड़ते हैं पहले, ऐसे करके बंद करो तब उतर सकते हो। यहाँ से खुल जाते हैं चारों windows, automatic down automatic up, auto down का भी बहुत अच्छा फीचर है। यहाँ से लॉक वॉक कर दो। क्रोम का हैंडल सा मिल जाता है, सॉफ्ट टच मटेरियल, लेदर की अपहोल्स्ट्री यहाँ पे पकड़ने के लिए, यहाँ पे ग्रैब हैंडल ये पकड़ने के लिए। ड्राइवर वाली गाड़ियों में ऐसा होता नहीं है, ड्राइवर साइड पे देते नहीं है, मगर यहाँ पे दिया है इन लोगों ने। तो भाई अच्छी चीज़ भी है, कुछ बुरी चीज़ भी है, बहुत सारी बुरी ज़्यादा है थोड़ी सी, ठीक है ना। बाकी स्टीयरिंग व्हील थोड़ा हार्ड है बिकॉज हाइड्रोलिक स्टीयरिंग है, भारी लगता है चलाने में, सिटी में थोड़ा सा हार्ड है। ये नहीं बोलूंगा बहुत सॉफ्ट है, एक उंगली से घुमाने में दिक्कत होगी, बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी। यहाँ पे आपको दो कप होल्डर्स देखने को मिल जाते हैं बिकॉज ये ऑटोमेटिक, अगर मैनुअल होती तो मैनुअल में ये कप होल्डर वाली चीज़ नहीं आती है, आप चेक कर लेना। इतनी महंगी गाड़ी में मैनुअल हैंड ब्रेक है, अब भाई ये भी एक अलग से मतलब क्या ही बोलूँ उस पर कि इलेक्ट्रॉनिक देते क्या जा रहा था ऑटो होल्ड के फीचर के साथ। तो थोड़ी छोटी चीज़ें जो toyota को सुधारनी चाहिए, ठीक है। ये चीज़ मैंने आपको पूरी दिखा दी। बाकी ब्लाइंड ब्लाइंड लगे हुए हैं, ये देख लो। आओ चलते हैं बैक सीट पे। तो उतरता हूँ गाइज मैं, एंड यहाँ पे toyota के स्कफ प्लेट भी लग के आते हैं, लाइट वाले नहीं मगर ये पहले से toyota वाले पहले ही लगा के देते हैं। इलेक्ट्रॉनिक सीट्स मिलती है आपको दोनों, ड्राइवर वाली भी इलेक्ट्रॉनिक है, ये वाली इलेक्ट्रॉनिक है, और को ड्राइवर की भी इलेक्ट्रॉनिक देखने को मिलती है। ये चीज़ बढ़िया है। पीछे का डोर यहाँ से खोलता हूँ गाइस, ये देख लो मेरा बैग रखा हुआ है यहाँ पे। यहाँ पे आपको भाई क्रोम के हैंडल वगैरह, ये सीट वगैरह भी ठीक ठीक है। यहाँ पे हुक वगैरह मिल जाते हैं, लोडिंग हुक है ना। यहाँ पे बारह वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट वगैरह, ये ऊपर की तरफ एसी वेसी के वेंट मिल जाते हैं। यहाँ पे पूरा इसका पैनल है, कैसे ऑन ऑन करना है, बढ़िया चीज़ तो है। बीच में सेंट्रल आर्मरेस्ट है, दो कप होल्डर है, इसके अंदर लेदर की सीट्स हैं ब्लैक, बहुत अच्छा सा फील देती है। पीछे पीछे जाना भी कोई दिक्कत नहीं, ईजी काम पड़ता है। बाकी बंद करते हो ऐसे करके बंद, एक लुक चेक करना भाई। fortuner मतलब fortuner है भाई, प्यार हो जाता है देख के, सुंदर लगती है गाड़ी देखने के अंदर। फोर बाई फोर ऑटोमेटिक इसलिए ले भाई कि घूमने वूमने का मन है, थोड़ा घूमेंगे भाई। शादी भी हो गई थी ना, तो शादी के बाद तो अब घूमना ही है भाई, मतलब क्या ही करेंगे, काम धंधा करेंगे, घूमेंगे फिरेंगे और क्या करेंगे। तो फोर बाई फोर गाड़ी एक ही बार में ले ली, बार बार फोर बाई फोर का कोई नाटक नहीं चाहिए। गाड़ी फोर बाई फोर है, बर्फ़ बर्फ़ पड़े कहीं भी लेके चल लो, आंख बंद करके। चारों टायर में डिस्क ब्रेक वगैरह भी देखने को मिलते हैं। तो भाई मेरी तरफ से एक ये रिव्यू था toyotafortuner का, कैसी लगी आपको गाड़ी मुझे आप कमेंट करके बताना। बाकी तो भाई ओके गाड़ी है, मतलब कोई मुझे ज़्यादा रिग्रेट भी नहीं है इसके। कुछ चीज़ें हैं जो भाई दे सकते थे, दी नहीं है toyota ने, बट यार लगती बढ़िया है, फील तो प्रॉपर अच्छा वाला देती है, लाइक कोई दिक्कत नहीं है इसके अंदर। तो भाई यही था मेरी तरफ से, कैसी लगी ये वीडियो, मिलता हूँ गाइस अगले वीडियो के अंदर, बाय बाय।